आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं क्या आपके YouTube एप्लीकेशन में आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है try searching to get started, यानी कि कुछ इस तरीके से पेज आ रहा है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह पेज आपको तब आता है जब आप अपने मोबाइल में एक नया आईडी बनाते हैं या फिर आपको कोई सरकारी मोबाइल मिला होगा, यानी कि आपको सरकार की तरफ से कोई एक नया मोबाइल मिला होगा, या फिर आपने एक नया मोबाइल परचेज किया होगा, यानी कि इसका मेन मतलब है कि आपने एक नया आईडी बनाया होगा, तब आपको ये वाला पेज दिखाई देता है। तो यहाँ पर मैंने अभी-अभी एक नया आईडी बनाया हुआ था, लेकिन जब हम मैंने YouTube को ओपन किया, होम पेज पर क्लिक किया, तो हमारे सामने यहाँ पर ये आ रहा था try searching to get started. तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है कि आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले इसे कट करना है YouTube एप्लीकेशन को, और अपने मोबाइल में जाना होगा प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना होगा YouTube और सर्च कर देना है। आपको यहाँ पर मिलेगा YouTube एप्लीकेशन। अगर आपके मोबाइल में YouTube पर अपडेट आया हुआ है तो अपडेट बटन पर क्लिक करके सबसे पहले अपने मोबाइल में YouTube एप्लीकेशन को अपडेट करिएगा। जैसे आप इसे अपडेट कर लेंगे, अपडेट करने के बाद फिर आप इसे ओपन करिएगा तो आपको फिर ये दिखाई नहीं देगा। अगर आपको फिर भी दिखाई देता है आपके YouTube एप्लीकेशन में तो फिर आपको एक काम करना होगा। क्या करना है, तो यहाँ पर मिलेगा आपको YouTube, आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा सर्च बार और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, सर्च बार पर क्लिक करने पर यहाँ पर आपका सर्च बार ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको कम से कम एक या दो या तीन बार आपको कुछ भी सर्च करके देखना है। जैसे आपका मूवी देखना है तो मूवी का नाम टाइप करना है, कोई गाना आपको प्ले करना है तो गाना का नाम टाइप करना है, यानी कि आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको सर्च करके देखना है और सर्च करने के बाद उसका वीडियो आपको एक बार या दो बार आपको प्ले कर लेना है। फिर आपको होम बटन पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने होम पर आपको सारा कुछ गाना वीडियो आपके सामने वीडियो आना स्टार्ट हो जाएंगे। और एक तरीका और भी होता है जब आपके सामने ये problem आती है, वो तरीका ये है कि अगर आपने YouTube पर अपना सर्च हिस्ट्री, यानी कि ये जो आपका सर्च हिस्ट्री है इसे अगर आप डिलीट कर देते हैं और अपना वॉच हिस्ट्री जो होता है, यानी कि देखने वाला वॉच हिस्ट्री, उसे अगर आप डिलीट कर देते हैं तब भी आपके सामने यही वाला पेज आता है जो मैंने आपको अभी-अभी यहाँ पर बताया हुआ था, ये वाला पेज आता है। तो इस तरीके से आप इसे फिक्स कर सकते हैं, ये कोई ज्यादा problem नहीं है। बस आप एक, एक या दो बार सर्च करके एक या दो वीडियो देख लीजिएगा और अपने YouTube को अपडेट कर लीजिएगा। और यह problem नए आईडी में आती है, आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।